नमस्कार आप देखर रियान 24 अपडेट एक बड़ी अपडेट आपको दे दें दिल्ली के 76 साल स्ट्रेडियम में पहलवान सागर दंखट की है तक ये मामले में जांच के क्रम में गैंगेश्टर कनेक्शन सामने आने के बाद यो तो दिल्ली पुलिस पहले से इस अब तक है लेकिन अब खूप्याई कईयों से गैंगवार की आसंका उने के बारे में इनपूट मिलने के बाद पुलिस पूरी तरह से चोकन नी हो गई है पुलिस की कई टी में गैंगेश्टर काला जठेडी और नीरेज बवाना के पूरी नेटवरक के पिछे लगी हुई है ताक कि उनकी गती विद्यों के बारे में पता चल सके वही इनके गुर्गों पर भी पैनी नजर रखी जा रही है उदर पहलवान सुसील कुमार की भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है चांच के गरम में सुसील को कमांडो टीम की सुरक्षा के बीच ठीकानों पर लेकर जाय जा रहा है दरसल जांच में खुलासा हुआ की चातर साल स्टेडे में वारदात के बाद दिल्ली पुलिस द्वारकपजे में ली गई गाड़ियों में से एक गाड़ी तुख्यात गैंगेस्टर नीरेज बवाना का दाया आत कहे जाने वाले एक गुर्गे की है वहीं जब सागर पर अमला किया गया तो उनमें से एक साथी सोन्नु माल नाम के थे जिसका एक साथी को भी पिटा गया था वहीं जब सागर पर अमला किया गया था तो उसके साथी सोन्नु माल के साथ भी मार पिट की गई थी आपको बता दे कि सोनु माल दिली, हरियाना पंजाब और राजस्थान समय चार राजों में मोस्ट वांटिड गैंगेश्टर संदीप काला उर्फ जठेडी का रिष्टेदार है पुलिस की मानने तो सोनु पर भी कुछ मुकदमे दर्ज हैं ऐसे में दोनों गैंगेश्टर संदीप उर्फ काला जठेडी और निरज बवाना के बीच गैंगवार शिडने के आसंका बढ़ गई है इसका खूपिया अलट भी जारी क्या गया है दोनों गैंगेश्टर के करीबी गुर्गों के स्किरिये हुने की सूचना मिल रही है वही खूपिया सूचना में यह भी बतायागा कि दोनों तरफ से तैयारिया चल रही है ऐसे में गैंगेश्ट के गुर्गों पर पैनी नजर रखने के लिए दिल्ली पुलिस की कई टीमें लगी हुई है वहीं पुलिस सूत्रों का कहना की मामले में निर्ज बवाना और काला जठेडी का नाम सामने आने के बाद दिल्ली पुलिस इन गैंग के गुर्गों पर नजर रखनी शुरू कर दी थी इसमें से कुछ सकरिय गुर्गों पर विशेश नजर थी लेकिन वे अचानक भुमिगत हो गई ऐसे में ये संदे और गहरा होगा कि कई दोनों गैंगेश्ट के गुर्गें अंडर्गरांड ओकर कोई बड़ी साधिस तो नहीं रच रहे हैं बहराल देली पुलिस की स्पेशल सैल और क्राइम ब्रांच के अलावा जिला पुलिस की टीमें भी दोनों गैंगेश्ट के नेटवर्ग पनिगरानिक के निर्देश दिये गए है